सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज NTPC लिमिटेड के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं फ्राइडे को इस शेयर में गिरावट देखने को मिली है। सो गाइज, आगे क्या करना चाहिए इस स्टॉक में, क्या इसका सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, ये इस वीडियो में मैं आगे बताती हूँ आपको। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों ने अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है सो ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर प्रीवियसली हमने दिया था ऑसम एंटरप्राइजेस का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पर हम NTPC के पहले हम प्रीवियसली रिटर्न्स देखते हैं क्या क्या रहे। तो फाइव डेज़ में भी इसके नेगेटिव रिटर्न से शो हो रहे हैं। अगर बात करें यहाँ पर वन मंथ में, तो वन मंथ में भी इसने नेगेटिव रिटर्न्स अभी प्रोवाइड किए हैं मार्केट में, क्योंकि करेक्शन आ रहा है जिस कारण काफ़ी स्टॉक्स में अभी गिरावट ही देखने को मिल रही है। पास्ट सिक्स मंथ में पॉजिटिव रिटर्न्स थे एंड ईयर टू डेट में भी ठीक ठाक पॉजिटिव रिटर्न्स रहे हैं। वन ईयर में भी इस स्टॉक ने पॉजिटिव रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं और फाइव ईयर्स में भी रिटर्न्स जो है इसके मतलब ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं। देखा जाए यहाँ पर ऑल टाइम में तो ऑल टाइम में भी ठीक ठाक ही रिटर्न्स हैं five hundred thirty five percent। वैसे तो आप लोग चाहें तो इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से भी होल्ड कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म में रिटर्न्स दिला सकता है ये स्टॉक। वैसे तो फंडामेंटली सही है ये स्टॉक, ठीक है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, तो लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से भी आप लोग इसे होल्ड कर सकते हैं। और फेस वैल्यू अभी टेन की है, सो इन फ्यूचर में भी स्प्लिट हो सकता है ये स्टॉक। और बुक वैल्यू 173 कंसिडर की गई है, सो ये भी सही है। और डिविडेंड यील्ड भी बढ़िया है 1.94%, अर्निंग पर शेयर भी सही है और रिटर्न ऑन इक्विटी भी सही प्रोवाइड कर रहा है थर्टीन परसेंट। इंडस्ट्री पी इसकी 24 है और जबकि शेयर का पी रेशियो अभी 17 ही चल रहा है। सो इन फ्यूचर यहाँ पे पी रेशियो अच्छा होगा तो प्रॉफिटेबल होंगे आप लोग, अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट होगा, क्योंकि इंडस्ट्री पी के मुकाबले अभी शेयर का पी रेशियो कम चल रहा है। बाकी मार्केट कैप भी बढ़िया है, ठीक है, तो फंडामेंटली स्टॉक वैसे सही है। यहाँ पर बात करें अगर सपोर्ट लेवल की तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ मैं, शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से आप लोग इसे कंसिडर कर सकते हैं। तो three hundred eighty five eighty six rupees के अराउंड इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी रहने वाला है। आप देखेंगे थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड इसकी क्लोजिंग हुई है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। वैसे तो फोर हंड्रेड फाइव रुपीज़ इसका पहला सपोर्ट था जो कि ब्रेक हो चुका है। अब यहाँ पे three hundred eighty five eighty six के अराउंड इसका नेक्स्ट सपोर्ट है। अब ये जो प्रीवियस सपोर्ट था ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। सो 405 के अबाउ सस्टेन करता है तो तब ये 425 26 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। वैसे ये मेन यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस है, सो 426 के अबाउ भी सस्टेन करे तो 444 के अराउंड ये आपको जाता हुआ दिख सकता है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में एंड I hope आपको ये वीडियो समझ आई होगी। So thanks for watching this video.